अगर आपके माइक्रोफोन का जो जैक है वो 3.5 mm जैक है तो उसे आप कैसे कनेट करेंगे अपने स्मार्टफोन के साथ देखते रहिए मैं बताऊंगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएं और नए वीडियो की नोटिफिक्शन्स के लिए बेल आइकन को दबाएं तो फ्रेंड्स ये है मेरे हाथ में एक स्प्लिटर 3.5 mm जैक स्प्लिटर तो यहां पर 4 divisions आपके यहां पर दिये हुए हैं 4 metal strips हैं जो connectivity आपकी प्रोवाइड करती है TRRS तो यह आपका TRRS स्प्लिटर है अगर आप यहां पीछे back side में देखें तो यह एक microphone के लिए आपको point मिलता है और एक मिलता है point आपका sound के लिए तो आपको क्या करना है आपका जो microphone है उसे आपको अगर आपका 4 point है तो उसे convert करना होगा आपको सबसे पहले 4 point यानि की ये अगर आपके microphone का जो wire आ रहा है और वो उसके पास उसके जो jack है उसमें 4 points है TRRS फिर से अगर तो आपको सबसे पहले तो इसे convert करना होगा 3 points में वो 3 points में कैसे होगा वो इससे होगा ये है आपका TRRS ये है आपका TRRS to TRS adapter ठीक है जब मैं इससे लगाता हूं तो ये देखिए आप इसमें TRRS तीन points है इसमें राइट तो ये इसके पीछे लग जाएगा तो आपका जो 4 points था अब वो convert हो गया है 3 points में राइट जब आपका 3 points में convert हो गया है तो ये जो आप splitter आप Amazon से या किसी भी other website से अगर आप खड़ देंगे तो आपको बहुत अलग अलग तरीके का ये product आपको market में मिलेगा अगर आपको ये मिल रहा है तो याद रखिए इससे आप ले लीजे और उसके बाद इस तरीके से आप इसके जो microphone वाला जो jack है यानि कि ये वाला इसमें आप ऐसे लगा ले tightly ठीक है जब ये लग जाएगा तब ये आपका microphone बहुत अच्छे से smartphone में काम करेगा और ये जो jack है ये आपके smartphone के 3.5 mm socket में लग जाएगा जो आपके जो sound port या microphone port होता है एक smartphone का उसमें ये लग जाएगा उसके बाद अराम से आप अपने microphone को connect कर पाएंगे और अच्छे से voice को record भी कर पाएंगे याद रखें अगर आप microphone ले रहे हैं तो super cardioid या cardioid kind of microphone ही इस्तमाल करें क्योंकि वो जो करता है वो एक direction से sound लेता है और बाहर के जितने भी disturbance या noise होते हैं उसको capture नहीं करता अगर आपको ये वीडियो मेरा पसंद आया है तो इसे like करें, comment करें और share करें और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें फिर मिलेंगे जैहिंद मेरे चैनल को subscribe करने के लिए subscribe का बटन दबाएं और नए वीडियो की notifications के लिए bell icon को दबाएं